नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो इस सेशन में हम लोग Current Affairs के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। Current Affairs ये इस पूरे ईयर से मिक्स Current Affairs हैं और इसमें लास्ट थ्री मंथ के जो है Current Affairs का जो है पोर्शन ज़्यादा रखा गया है, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम में जो है इसका वेटेज अधिक होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे कब मनाया जाता है? ये 26 अप्रैल को मनाया जाता है और 26 अप्रैल 18 को जो इस बार मनाया गया है उसका मुख्य विषय क्या था, यानी थीम शक्ति परिवर्तन, नवाचार और रचनात्मकता में महिलाएं, क्योंकि थीम जो है आजकल ज़्यादा पूछी जाती है दिवस की, इसलिए थीम पर जो है फोकस जरूरी है। विश्व रक्तदान दिवस या विश्व स्वच्छ रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व रक्तदान दिवस 14 जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है और इस बार का जो टाइटल था, जो थीम थी, वो थी किसी अन्य के लिए तैयार रहें, रक्तदान करें, जीवन दें, जिसको इंग्लिश में कहा जाएगा be there for someone else, give blood, share life. हाल ही में एशियन गेम्स समाप्त हुए हैं, तो एशियन गेम्स से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो एशियाई खेल से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करना है। 18वें एशियाई खेल या एशियन गेम्स का आयोजन इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में हुआ था। कथन बिल्कुल सही है। इस प्रतियोगिता में भारत कुल 50 पदकों के साथ तालिका में तीसरे स्थान पर रहा। ये कथन गलत है, क्योंकि भारत ने कितने पदक जीते इसमें? 69 पदक जीते और भारत कौन से स्थान पर आया? आठवें स्थान पर आया। तीसरा कथन क्या है कि 18वें एशियाई खेलों के तीन शुभंकर थे। एक का नाम क्या था? भिन्न भिन्न, जो क्या है स्वर्ग की चिड़िया है। एक का नाम अतुक था जो एक हिरण का था, और एक काका जो एक गैंडे का जो है प्रतीक चिन्ह था। तो ये तीनों ही जो है इसके शुभंकर थे। इस तरह से इसमें एक और तीन दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुस्तक एलेवेंथ आवर के लेखक कौन है? तो एस हुसैन जैदी ये पुस्तक एलेवेंथ आवर के लेखक हैं। विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व महासागर दिवस 8 जून को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। और इस बार जो इसकी थीम थी प्लास्टिक प्रदूषण को रोकना और एक स्वस्थ महासागर के लिए समाधान को प्रोत्साहित करना, ये इसकी थीम थी। 21वें फीफा वर्ल्ड कप के बारे में कथनों पर हमको देखना है, तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। क्रोएशिया को हराकर फ्रांस ने विश्व कप का खिताब जीता, जो कि दूसरी बार था, यानी जो है इतिहास में दो बार जो है फ्रांस ने विश्व कप फीफा जीता। बेल्जियम को हराकर इंग्लैंड तीसरे स्थान पर रहा। ये तो ये कथन गलत है, क्योंकि बेल्जियम को हराकर इंग्लैंड तीसरे स्थान पर नहीं रहा, जबकि बेल्जियम तीसरे स्थान पर आया था। इससे पूर्व फ्रांस ने विश्व कप वर्ष 1988 में जीता था, ये कथन सही है। 21वां फीफा विश्व कप रूस में आयोजित किया जाएगा, ये भी कथन सही है। इस प्रकार से इसमें बी जो है गलत है ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द कोलिशन ईयर्स ये फेमस बुक है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये प्रणब मुखर्जी द्वारा लिखी गई बुक है। द कोलिजन ईयर पुस्तक के लेखक पूर्व राष्ट्रपति राष्ट्र प्रणब मुखर्जी हैं। इस पुस्तक का विमोचन अक्टूबर 2017 में किया गया था। इसमें उन्होंने गठबंधन के वर्षों के दौरान अपने अनुभवों को साझा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी दिवस पर प्रदान किए जाने वाला राजभाषा कीर्ति पुरस्कार इस वर्ष निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया? यानी 2018 का राजभाषा कीर्ति पुरस्कार रेलवे मंत्रालय को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गीता रिविजिटेड ये पुस्तक किसने लिखी है? तो ये यूपी से संबंधित है। यूपी के विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित द्वारा ये लिखा गया है और इसका विमोचन नवंबर 2017 में बांग्लादेश की राजधानी ढाका में लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 से 16 जनवरी 2018 के मध्य 22वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन इनमें से कहां पर किया गया? जयपुर में किया गया। 12 से 16 जनवरी 2018 के मध्य 22वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन राजस्थान जयपुर में किया गया। इस पांच दिवसीय महोत्सव का मुख्य विषय संकल्प से सिद्धि है, तो ये इंपॉर्टेंट है इस दृष्टि से। पराक्रम पर्व से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पराक्रम पर्व क्या होता है? यह भारतीय सेना द्वारा आतंकवादी शिविरों के खिलाफ किए गए सर्जिकल हमलों की दूसरी सालगिरह पर किए जाने वाला एक आयोजन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 18वें अंतर्राष्ट्रीय आईसीटी सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इस आईसीटी सम्मेलन का आयोजन कोलम काठमांडू में किया गया था और इसका जो इस बार मुख्य विषय था वो था sustainable development goal for smart society. विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण किस वर्ष तक भारत की जीडीपी को 2.8% तक का नुकसान हो सकता है? तो ये हाल ही में एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी, उसके अनुसार 2050 तक भारत को जलवायु परिवर्तन के परिणाम स्वरूप 2.8% जीडीपी का जो है नुकसान झेलना पड़ सकता है। उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति जनजाति आयोग ने दलितों को आरक्षण न देने के मामले में किस यूनिवर्सिटी को अभी हाल ही में नोटिस भेजा था? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को ये नोटिस भेजा गया था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वन महोत्सव 2018 का शुभारंभ किस जिले से किया था? बाराबंकी से ये कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया था। बाराबंकी जिले के महादेवा ऑडिटोरियम में इसका आयोजन किया गया था और उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव 1 से 31 जुलाई 2018 के मध्य संचालित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 जून 2018 को संपन्न महिला T twenty cricket Asia cup किसके द्वारा जीता गया था? तो ये जीता था बांग्लादेश में। इसने फाइनल में भारत को 3 विकेट से हराकर जीता था और इसमें प्लेयर ऑफ सीरीज, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, player of the series Bharat की हरमन हरमनप्रीत कौर को दिया गया था। और इसका आयोजन स्थल भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मलेशिया में खेला गया था, तो ये भी क्वेश्चन के फॉर्म में आ सकता है कि इसका आयोजन मलेशिया में किया गया था। विंबलडन 2018 में पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? नोवाक जोकोविच द्वारा जो है जीता गया था। 15 जुलाई 2018 को ग्रास कोर्ट पर सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने दक्षिण अफ्रीका के केविन एंडरसन को हराकर विंबलडन खिताब जीता। पुरुष युगल का खिताब अमेरिका के माइक ब्रायन एवं जैक सॉक ने सम्मिलित रूप से जीता था। किस राज्य ने 1 अगस्त 2018 से नवीं कक्षा तक के स्कूल के पाठ्यक्रम में सड़क सुरक्षा को शामिल करने का फैसला किया गया? तो कक्षा 1 से कक्षा 9 तक स्कूली पाठ्यक्रम में सड़क सुरक्षा को शामिल करने का फैसला हाल ही में गोवा सरकार द्वारा किया गया था। गैर लौह खनिजों और धातुओं पर 22वां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2018 कहां पर संपन्न हुआ? ये संपन्न हुआ रांची में 6 से 7 जुलाई 2018 के मध्य। और इसका मुख्य विषय जो था, भारत में अलौह धातु उत्पादन के विकास हेतु अलौह खनिज भंडार का दोहन। तो मुख्य विषय जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है। नोबेल पुरस्कार अभी हाल ही में घोषित हुए हैं, इसके संदर्भ में हमको सही कथनों पर विचार करना है। तो पहला कथन है कि वर्ष 2018 के लिए चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार अमेरिका के जेम्स पी एलिसन और जापान के तासुकु होंजो को सामूहिक तौर पर दिया गया। बिल्कुल सही कथन है। वर्ष 2018 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार ऑप्टिकल लेजर का आविष्कार करने के लिए 3 वैज्ञानिकों को प्राप्त हुआ। तो दोनों ही कथन जो है इसमें सही है। अब इसकी व्याख्या देख लेते हैं कि बाकी क्षेत्रों में किसको क्या जो है पुरस्कार दिया गया। तो जो चिकित्सा क्षेत्र का नोबेल है, ये पुरस्कार जो है कैंसर थेरेपी की खोज के लिए दोनों वैज्ञानिकों को दिया गया है। दोनों वैज्ञानिकों ने एक ऐसी थेरेपी विकसित की है जिससे शरीर की कोशिकाओं में प्रतिरक्षा प्रणाली को कैंसर ट्यूमर से लड़ने के लिए मजबूत बनाया जा सकेगा। उसके बाद ऑप्टिकल लेजर की खोज के लिए जो फिजिक्स का नोबेल दिया गया है, इसका आविष्कार के लिए भौतिक का नोबेल जो है इसमें आँखों के इलाज के लिए की जाने वाली सर्जरी में प्रयुक्त होने वाले अत्याधुनिक उपकरणों का विकास से संबंधित ये खोज थी। और अमेरिका के आर्थर अस्किन को 9 मिलियन स्वीडिश क्रोनर वाले इस पुरस्कार का आधा हिस्सा प्राप्त होगा, जबकि फ्रांस के जेरार्ड मोरो और कनाडा की डोना स्ट्रिकलैंड पुरस्कार के शेष हिस्से को साझा करेंगी। तो ये तीनों ही जो है इसमें शामिल हैं फिजिक्स के नोबेल में।
बुद्ध माल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? बुद्ध माल महोत्सव असम में मनाया जाता है और बुद्ध माल महोत्सव फसलों की कटाई से संबंधित एक त्यौहार है जो असम राज्य में पाँच साल में एक बार मनाया जाता है। विभिन्न समुदाय के लोग समाज के कल्याण और अच्छी फसल के लिए इस त्यौहार में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आयुष मंत्रालय ने सिद्ध यूनानी और होम्योपैथी, जिसको आयुष कहते हैं, दवाओं पर सुरक्षा की निगरानी बढ़ाने के लिए एक नई केंद्रीय योजना की शुरुआत की है। इसके संबंध में जो सही कथन है उसको हमको देखना है। तो पहला कथन यह है कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य आयुष दवाओं के फायदों के साथ ही इनके दुष्प्रभावों का लिखित रिकॉर्ड रखना और इन दवाओं के बारे में भ्रामक विज्ञापनों को पर रोक लगाना। तो ये कथन सही है। नई दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान को आयुष दवाओं की निगरानी से जुड़ी गतिविधियों के बीच समन्वय स्थापित करने का काम सौंपा गया। तो इस तरह से दोनों ही कथन इसमें सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किन दो फिल्मी सितारों को कौशल भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो वरुण धवन और अनुष्का शर्मा को कौशल विकास अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोमैडिक एलिफेंट सैन्याभ्यास का आयोजन किन दो देशों के मध्य किया जाता है? तो ये भारत और मंगोलिया के बीच किया जाता है। पिछले वर्ष यानी 2017 में इस अभ्यास का आयोजन मिजोरम में किया गया था और इस बार इसका आयोजन जो है उलान बटोर में किया गया। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के शताब्दी समारोह का उद्घाटन किस स्थान पर किया? नई दिल्ली में किया। 22 सितंबर 2018 को नई दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के शताब्दी समारोह का उद्घाटन किया। उल्लेखनीय कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा एक राष्ट्रीय संगठन है जिसका उद्देश्य दक्षिण भारत के गैर हिंदी भाषी लोगों को हिंदी साक्षरता में सुधार करना है और इसका मुख्यालय चेन्नई में स्थापित है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट एग्जाम के लिए। सभा द्वारा लगभग 20,000 हिंदी प्रचारकों का नेटवर्क विकसित किया गया है और इस सभा का यानी दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की स्थापना 15 जून सन 1964 में हुई थी। फीफा वर्ल्ड कप 2018 का आधिकारिक शुभंकर इसमें से कौन सा है? जाबी वाका। फीफा वर्ल्ड 2018 का आधिकारिक शुभंकर चश्मा पहने भेड़िया था। स्पेस सूट पहने इस भेड़िए को जाबी वाका नाम दिया गया है। रूसी भाषा में जाबी वाका का होता है जो स्कोर कर सके। जून 2018 में भारत ने दृढ़ता से कहा कि यह किसी भी बड़ी यानी मेगा संयोजकता परियोजना द्वारा देश की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान किया जाना चाहिए। तो ऊपर लिखित परियोजना कौन है जिसके बारे में ये कहा गया है? तो इस परियोजना का नाम है बेल्ट एंड रोड पहल या बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जो कि चीन की परियोजना है जिसका जो है भारत द्वारा विरोध किया जा रहा है। जून 2018 में नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य हिमालयी अथवा पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर को संयुक्त जल प्रबंधन सूचकांक यानी कंपोजिट वाटर प्रबंधन इंडेक्स में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें से गुजरात को कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स में पहला स्थान मिला है और इसके बाद क्रमशः दूसरा स्थान मध्य प्रदेश का है, तीसरा आंध्र प्रदेश का, चौथा कर्नाटक का और पांचवा महाराष्ट्र का है। और इस सूचकांक में सबसे निचले स्तर पर कौन सा राज्य है? झारखंड है। उसके बाद नीचे से हरियाणा और उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश का स्थान नीचे से तीसरा है। विश्व रक्तदाता दिवस यानी वर्ल्ड ब्लड डोनर डे 2018 जो 14 जून को मनाया जाता है, उसकी विषय वस्तु क्या थी? तो उसकी विषय वस्तु थी या थीम थी किसी और के लिए वहां पहुंचिए, रक्तदान कीजिए और जीवन बांटिए। इस दिवस का आयोजन विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे से प्रत्येक वर्ष 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस के रूप में किया जाता है। डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक, जिन्हें निक्की एशिया पुरस्कार 2018 सांस्कृतिक एवं समुदाय से सम्मानित किया गया है, ये इनमें से किस आंदोलन के प्रवर्तक हैं? तो वो सुलभ स्वच्छता और सामाजिक सुधार आंदोलन से जुड़े हुए हैं और इसके जो है फाउंडर हैं। तो दोस्तों आज के सेशन में इतना ही। नेक्स्ट जो है सेशन में इसके आगे क्वेश्चन को देखेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।